अस्सलामुअलैकुम। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि user, what is the main difference between user and kernel threads। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे threads के फ़ायदे क्या होते हैं और नुकसानात क्या होते हैं। चार एडवांटेज होते हैं और दो उसके disadvantages होते हैं। चार एडवांटेज कौन से होते हैं? Responsiveness, resource sharing, economy and utilization of multi processor architectures। एक एक करके मैं अभी डिफ़ाइन करूँगी, लेकिन डिसएडवांटेज में अब देखिए, डिसएडवांटेज में भी resource sharing and difficult programming model। ठीक, फर्स्ट रिस्पॉन्सिवनेस। मल्टी थ्रेडिंग यानी एक प्रोसेस में एक से ज़्यादा threads परफॉर्म कर रहे हो। इससे क्या होता है, ये अलाउ करता है प्रोग्राम को कि वो कंटिन्यू रहे टास्क के, यानी रनिंग स्टेट में रहे, चाहे उसके बाकी के पार्ट ब्लॉक हो जाएं या कोई बड़ा टास्क या ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा हो। इससे ये होगा कि यूज़र को यूज़र की रिस्पॉन्सिवनेस बढ़ेगी। यहाँ लिखा हुआ है ना, thereby thereby increase the responsiveness to the user, users response user की रिस्पॉन्सिवनेस इंक्रीज होगी। नेक्स्ट है रिसोर्स शेयरिंग। रिसोर्स शेयरिंग मैंने आपको पिछले वीडियोस में थ्रेड से रिलेटेड जो भी वीडियोस थी, मैंने हर वीडियो में ऑलमोस्ट बताया है कि थ्रेड कोड, डाटा या फाइल शेयर करते हैं और यहाँ रजिस्टर्स और स्टैक शेयर नहीं करते, वो सबका अलग अलग होता है threads में। यहाँ पे क्या है, रिसोर्स शेयरिंग बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि threads मेमोरी या रिसोर्स शेयर करते हैं। ये एम सी क्यूज़ आ जाता है अक्सर। बाय डिफ़ॉल्ट मेमोरी और रिसोर्स कौन शेयर करता है, प्रोसेस या थ्रेड? तो आपने किस पे टिक करना है, थ्रेड पे कर टिक करना है। अच्छा, तो थ्रेड जो हैं वो डाटा और रिसोर्स शेयर करते हैं। Code share code sharing application allow करता है डिफरेंट threads को सेम एड्रेस स्पेस में काम करें। ठीक, नेक्स्ट है इकॉनमी। इकॉनमी यानी कि allocating memory and resource for process creation is costly। ठीक, मैंने कहा ना कि बाय डिफ़ॉल्ट थ्रेड में ये फैसिलिटी होती है कि वो डाटा सॉरी मेमोरी और शेयर मेमोरी और रिसोर्स शेयर करे, और लेकिन अगर मेमोरी और रिसोर्स प्रोसेस में शेयर करना पड़ जाए तो वो बहुत कॉस्टली यानी महंगा हो जाता है, कि बजाय कि अगर हम थ्रेड में थ्रेड में मेमोरी या रिसोर्स शेयर करते हैं, थोड़ा सस्ता पड़ जाता है अगर हम थ्रेड में ये सब करें तो। और दूसरा, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग इस पर थोड़ी फास्ट हो जाती है। So context switching become fast when working with the threads, और ओवरहेड भी, ओवरहेड लो हो जाता है इस पर। Next, utilization of multi processor architecture, ये इम्पोर्टेंट एडवांटेज है थ्रेड का।
इसका क्या मतलब है कि that means utilization in multi processor और सिस्टम। मल्टी प्रोसेसर एनवायरनमेंट की हेल्प से हम मल्टी थ्रेडिंग इंक्रीज़ कर सकते हैं, यानी सेम टाइम में ज़्यादा threads टास्क परफॉर्म कर रहे हों। सिंगल थ्रेडेड प्रोसेस तो एक ही सी पी यू में रन कर सकता है ना, चाहे जितने मर्ज़ी हों। और और अगर हम मल्टी थ्रेडिंग की बात करें तो मल्टीपल सी पी यू पर चलने से कॉन्करेंसी इंक्रीज़ हो जाती है। यहाँ लिखा हुआ है ना, multi threading on multi C P U machines increases concurrency. ठीक, नेक्स्ट है disadvantages. disadvantages में फर्स्ट है resource sharing and difficult programming model. अब आप ये सोचेंगे रिसोर्स शेयरिंग तो इसका एडवांटेज था, याद रखें रिसोर्स शेयरिंग मेन पॉइंट है इसका, threads का एडवांटेज भी है और threads का डिसएडवांटेज भी। अब ये कैसे है बताती हूँ मैं। उससे पहले आप जाके प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं और आप चाहते हैं कि मैं और ज़्यादा वीडियोस आपके लिए अपलोड करूँ, स्पेशली मिड टर्म से पहले। और अगर पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें ताकि पता चले कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं। और अगर कुछ भी मुश्किल हो रहा हो, कुछ समझ ना आ रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ भी सकते हैं। स्टार्ट करते हैं रिसोर्स शेयरिंग। यहाँ एक वर्ड है सिंक्रोनाइजेशन। सिंक्रोनाइजेशन के मीनिंग मैंने आपको पहले भी बताए थे शायद operating system की सीरीज़ में ही। अच्छा, दोबारा बता देती हूँ। सिंक्रोनाइजेशन मतलब सही तरीके से इस्तेमाल करना। सही तरीके से इस्तेमाल करना, जैसे अच्छा एग्जांपल से समझाती हूँ। ये गिटार है, गिटार के स्ट्रिंग्स अगर हम सही तरीके से उसको मैनेज नहीं करेंगे तो वो क्या है, वो डिस्टर्बेंस वाली नॉइस क्रिएट करेगी, वो क्या है, शोर मचाएगा। बजाय कि अगर हम उसे ठीक तरीके से सिंक्रोनाइज़ करें यानी ठीक तरीके से लगाएं तो वो क्या है, म्यूज़िक क्रिएट करेगा। ठीक, ये होता है सिंक्रोनाइजेशन, यानी कोई भी चीज़ हो उसको सिंक्रोनाइज अच्छे से करना, सिंक्रोनाइज करना। Resource sharing, whereas resource sharing is one of the major advantage of the thread। वही बात, जो एक इसका एडवांटेज तो है ही, लेकिन साथ में इसका डिसएडवांटेज भी है, because proper synchronization is needed between threads for accessing the shared resource, data and files। इसका क्या मतलब है, सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत पड़ेगी threads के दरमियान। अब नॉर्मल प्रोग्रामर जो हैं, जो स्पेशली जो सी प्लस प्लस या विजुअल बेसिक की कोड्स ही लिख सकते हो या फिर बिल्कुल ना आती हो उनको कोडिंग, तो डाटा या फाइल्स को सिंक्रोनाइज़ करना उनके लिए उन प्रो उनके लिए बहुत मुश्किल होगा, उन प्रोग्राम्स को लिखना बहुत मुश्किल होगा उनके लिए। ये इशू आ जाता है इस इसमें threads के टॉपिक में। नेक्स्ट है डिफ़िकल्ट प्रोग्रामिंग मॉडल। मैंने कहा ना कि जो जो बेसिक प्रोग्राम जैसे सी प्लस प्लस सी इस तरह के विजुअल बेसिक वगैरह प्रोग्राम्स लिख सकते हैं, उनके लिए बहुत मुश्किल होता है threads के से रिलेटेड प्रोग्राम्स लिखना। बेसिक प्रोग्राम्स लिखना उनके लिए मुश्किल हो जाता है और उनके स्पेशली जब डीबग करने की बात है या फिर टेस्ट करना, ये सब बहुत मुश्किल होता है उनके लिए। तो इसलिए ये दूसरा डिसएडवांटेज है, programming model is difficult task in case of threading. ये था आज का टॉपिक, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। Thank you and अल्लाह हाफिज़।